Hello friends, welcome to Samira cooking channel. जैसा कि आप लोग वीडियो देखकर ही समझ गए होंगे कि आज हम आप लोगों के लिए रमज़ान स्पेशल चटपटी चने की चाट की रेसिपी लेकर आए हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी बनी हुई है। आप जैसा कि वीडियो देख के ही समझ गए होंगे कि ये कितनी टेस्टी बनी हुई है और ये रमज़ान में इसको इफ्तार के टाइम पे खाना बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए वीडियो देखते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलिए। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में जो बेल आइकन होता है उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको मेरी सारी वीडियोस मिलती रहेंगी। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। तो chana chaat बनाने के लिए हमने यहाँ पे ये दो कप काले वाले जो चने होते हैं उनको हमने अच्छे से धो के इनको रात भर के लिए भिगा दिया था और अब ये चने अच्छे से भीग चुके हैं। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसको एक घंटा के लिए बहुत ही गर्म पानी में भिगा सकते हैं। और अब ये सारे चने हमने एक प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर लिए हैं और अब हम यहाँ पे ये गलने भर का पानी डाल देते हैं। तो हमने यहाँ पे ये दो कप चने लिए थे, तो हम दो ही कप पानी ऐड कर रहे हैं इसमें। और अब पानी डालने के बाद हमें यहाँ पे ये थोड़े से पाउडर मसाले डाल देने हैं। जैसे ये एक छोटा चम्मच भर के हल्दी पाउडर है और एक बड़ा चम्मच भर की ये नमक का पाउडर ले लिया है। अब ये दोनों चीज़ें डाल देनी है, बाकी अभी इसमें कुछ भी नहीं डालना है। और एक बार इसको चम्मच से अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेना है। और अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसमें हम छः से सात सीटियाँ लगा देते हैं ताकि ये चने हैं अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो अब देखिए हमने इसका ढक्कन लगा दिया है और अब हम यहाँ पे ये छः से सात सीटी आने का वेट करेंगे। तो अब यहाँ पे ये देखिए छः सीटियाँ आ चुकी हैं और अब इसका प्रेशर भी अपने आप से निकल गया है। तो अब हम यहाँ पे ढक्कन खोल के चेक कर लेते हैं। और अब ये थोड़ा सा पानी जो रह जाता है इसको हमें ये फ्लेम को ऑन कर लेना है और इसको भून लेना है। और आप चेक कर लीजिए अभी यहाँ पे ये चने अच्छे से सॉफ्ट हुए हैं कि नहीं। तो ये देखिए हम दबा के देख रहे हैं, ये बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए सारे चने हमारे बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हुए हैं और ये फूटे भी नहीं हैं। तो अब हमने यहाँ पे ये गैस ऑन करके इसका पानी भून लिया है। अब इसका पानी ड्राई हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे ये एक बर्तन ले लेते हैं और इसमें अब हम कुछ पाउडर मसाले डाल देते हैं। जैसे ये आधा बड़ा चम्मच भर के ये तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर है, ये डाल देना है। और यहाँ पे ये एक चम्मच से थोड़ा सा कम ये धनिया पाउडर डाल देना है। और अब ये ज़ीरा पाउडर डाल देना है आधा बड़ा चम्मच भर के।
और ये हल्दी पाउडर डाल देना है आधा चम्मच। और अब ये आधा चम्मच भर के हमें ये काला नमक डाल देना है। और एक चम्मच से थोड़ा सा कम ये चाट मसाला पाउडर डाल देना है, इससे बहुत ही टेस्ट बढ़ जाता है। और अब ये सारे मसालों में हमें थोड़ा सा पानी डाल देना है और इसका एक अच्छे से घोल तैयार कर लेना है। अब चम्मच से हमें इसको मिक्स करते हुए अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है इसको। और अब ये देखिए इसका हमने घोल तैयार कर लिया है। अब इसको एक साइड में रख देते हैं और एक कढ़ाई को हमें गरम कर लेना है। अब ये कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पे ये सिर्फ एक बड़ा चम्मच भर के ही तेल डालेंगे, इससे ज़्यादा हमें तेल नहीं डालना है। अब ये तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो आधा चम्मच भर के ये खड़ा ज़ीरा है वो डाल दिया है। और ये आधा छोटा चम्मच भर के हमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। और इसको चलाते हुए हमें एक मिनट तक पका लेना है ताकि ये कच्चापन है अदरक लहसुन का वो चला जाए। और अब ये जो मसालों का हमने पेस्ट तैयार करके रखा था ये डाल देना है। और अब इसको भी हमें लगातार चलाते हुए तीन मिनट तक पका लेना है। और हमने अभी फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है जिसमें ये मसाले हैं अच्छे से पक जाएं। और अब ये देखिए इसका पानी थोड़ा सा ड्राई हो चुका है और मसाले भी एक गाढ़े हो चुके हैं। तो अब यहाँ पे हमने ये जो बॉयल करके चने रखे थे वो डाल देना है। और अब देखिए हमने सारे चने डाल दिए हैं। अब इसको हमें चम्मच से चलाते हुए लो फ्लेम पर हमें इसको पकाना है। अगर आप फुल फ्लेम रखेंगे तो मसाले तो बहुत ही जल्दी जलने लगेंगे। अब हम लो फ्लेम पे इसलिए पकाएंगे ताकि मसालों का टेस्ट अच्छे से आ जाए इन चनों में। तो अब देखिए हम इसको लगातार चलाते हुए हमने इसको पका लिया है। और अब ये देखिए हमने इसको चम्मच से चलाते हुए पका लिया है। अब हम इसको ढककर दो मिनट तक लो फ्लेम पर पका लेते हैं ताकि ये मसाले अच्छे से पक जाएं चनों के साथ। तो अब ये चने बनते हुए दो मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसका ढक्कन खोल के चेक कर लेते हैं। और अब हम इसको एक बार फिर से चला देते हैं और आप देख सकते हैं अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, ये पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। तो अब यहाँ पे ये हम आधा छोटा चम्मच भर के ये पिसी हुई खटाई है इसका पाउडर डाल देना है। आप चाहें तो इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और अब इसको हमने लो फ्लेम पर एक मिनट तक भून लिया है। अब हमने फ्लेम को ऑफ कर दिया और थोड़ा सा ठंडा कर लिया है इस चनों को। और अब हम यहाँ पे ये एक उबला हुआ आलू है छोटे साइज़ का, उसके पीसेस कट कर लिए हैं, वो डाल देना है। और थोड़ा सा खीरा हमने बारीक कट कर लिया है, उसको भी डाल देना है। और अब ये थोड़ा सा प्याज हमने ये आधा प्याज लिया था, इसको बारीक कट कर लिया है, प्याज डाल दिया है अब। और थोड़ी सी हरा धनिया डाल देना है। और अब ये आधा टमाटर हमने इसको भी बारीक कट कर लिया था, टमाटर डाल देना है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। और अब ये सारी चीज़ें डालने के बाद हमें अच्छे से इसको मिक्स कर देना है।
तो अब देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। ये बहुत ही टेस्टी मज़ेदार chana chaat बनती है और रमज़ान में तो ये chana chaat ज़्यादातर हर घर में बनाई जाती है और ये इफ्तार के टाइम पे बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो I hope आप लोगों को मेरा ये chana chaat की रेसिपी बहुत ही पसंद आई होगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और मेरी रेसिपी वीडियो को आप लोग प्लीज़ अपने फ्रेंड्स लोगों से भी शेयर कर सकते हैं। हम अपने चैनल पर बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी और बहुत ही इजी मेथड से रेसिपीज़ लाते रहते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल का थोड़ा सा सपोर्ट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दीजिए अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं किया है। और अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आप लोगों का बहुत बहुत thanks. उम्मीद करते हैं आपको मेरा ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। तो आप लोग प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और सब्सक्राइब और लाइक करना फ्रेंड्स बिल्कुल फ्री होता है, इसका कोई भी चार्जेस नहीं कटता है। तो आप लोग बिल्कुल कंजूसी ना करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। और इस chana chaat को वो लोग भी बना सकते हैं जो बच्चे हॉस्टल में रहते हैं। इसको बॉयज़ और गर्ल्स दोनों लोग बना सकते हैं क्योंकि हमने बहुत ही सिंपल और इजी मेथड बताया हुआ है। तो I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो फिर मिलते हैं अगली मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खाइए, खिलाइए, खुश रहिए। बाय।